नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Teaching Exam Overload में। आज के सेशन में हम deled first semester की जो Social Science का आज पेपर है उसके महत्वपूर्ण प्रश्नों को बहुत क्विक, क्विक रिवीजन में या क्विक तरीके से देखेंगे। तो पेपर देने से पहले अगर आप इस सेशन को देखेंगे तो ऐसे प्रश्न आपको पेपर में ज़रूर देखने को मिलेंगे और आप 50 में 50 नंबर लाने की पूरे तैयारी के साथ जाएंगे। तो सेशन को शुरू करने से पहले हमारा एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। देख लीजिए इसमें जो प्रश्न है वह जो प्रीवियस ईयर प्रश्न है वही आए हैं, तो आप उनको याद कर लेंगे तो आपकी बहुत अच्छी तैयारी बन जाएगी। देख लीजिए जैसे मैप्पा से ये प्र-, पहला प्रश्न है वह 2022 में आया था, दूसरा भी 2022 में। तो चलिए इसको क्विक तरीके से देखते हैं, इसका क्विक रिवीजन की तरह तौर पे देखेंगे, बहुत समय नहीं लेंगे इसमें। तो प्रश्न, पहला प्रश्न है कि मानचित्र की उत्पत्ति मैप्पा से हुई है या किस भाषा का शब्द है, बताइए। जर्मन का, अंग्रेजी का, लैटिन का या हिंदी का? तो मैप्पा शब्द है जो मैप शब्द की उत्पत्ति मैप्पा से हुई है, जो कहाँ का शब्द है, लैटिन भाषा का शब्द है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न दो है कि 21 जून को सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, बताइए, मकर रेखा पे, आर्कटिक रेखा पे, विषुवत रेखा पे या कर्क रेखा पे? तो 21 जून की सूर्य किरणें सीधी कहाँ पड़ती हैं, कर्क रेखा पे। और इसी दिन इसलिए उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है। तो उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है, 21 जून, इसको ध्यान रखिएगा। तथा दक्षिणी गोलार्ध का सबसे छोटा दिन भी 21 जून ही हो जाता है। इसलिए इनमें से भारतीय अर्थशास्त्री कौन है, बताइए। आप नाम से ही इसमें जान सकते हैं, इस, ये, इसमें तो सबको पता होता है, जे के मेहता जो हैं वह भारतीय अ-, अर्थशास्त्री हैं। प्रश्न चार है कि इतिहास के अध्ययन स्रोत हैं साहित्य, स्मारक, शिलालेख या ये सभी, बताइए। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, साहित्य भी होते हैं, स्मारक भी होते हैं, शिलालेख भी होते हैं। तो इतिहास के अध्ययन के स्रोत क्या कौन कौन से हैं, ये सभी, तो ये सभी उत्तर हो जाएगा। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या अथर्ववेद, बताइए। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है, ऋग्वेद है। सबसे पहला वेद जो था वह ऋग्वेद था। प्रश्न छः है, त्रिपिटक किसका ग्रंथ है, बताइए। त्रिपिटक किसका ग्रंथ है, बताइए आप। जैन साहित्य, बौद्ध साहित्य, वैदिक साहित्य या इन सभी का? तो त्रिपिटक जो है वह जैन साहित्य से संबंधित ग्रंथ है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। आदि माधव, आदि मानव का मुख्य सहयोगी जानवर कौन सा था? तो इसको तो सबको पता होगा कि पहला पालतू पशु कौन था, कुत्ता था। दूसरा पालतू पशु अगर पूछेंगे सेकंड कौन सा था, तो वह घोड़ा था, लेकिन पहला कौन सा था, तो वह कुत्ता था, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न आठ है कि पूरा पाषाण काल में मानव का व्यवसाय क्या था? तो पूरा पाषाण काल में जैसा सबको पता है कि शुरुआत में मानव कृषि उषि से संबंधित था नहीं, व्यापार भी नहीं करता था। तब क्या करता था, आखेट, आखेट मतलब तब शिकार करता था। तो पूरा पाषाण काल में मानव का व्यवसाय क्या था, शिकार करना। पिरामिड किस देश में है, बताइए। यूनान में, रोम में, मिस्र में या सऊदी अरब में? पिरामिड किस देश में है? पिरामिड मिस्र में है। ये तो सबको पता होना चाहिए, पिरामिड जो है मिस्र देश में है। कोसल, कोसल राज्य की, कोसल महारा-, महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती, वाराणसी, चंपा या कौशाम्बी, बताइए। कोसल महाजनपद की राजधानी क्या थी? श्रावस्ती थी। इसको आप ध्यान रखिएगा, कोसल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती थी। चलिए प्रश्न ग्यारह देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई थी? बताइए, हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई थी? उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस, सॉरी सॉरी सॉरी, उन्नीस सौ इक्कीस में हुई थी। तो हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्कीस में हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? उचित समतावादी, दास श्रमिक आधारित, वर्ण आधारित या जाति आधारित? तो बताइए, हड़प्पा लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? उचित समतावादी थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न तेरह है, उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव तक खींची गई रेखा क्या कहलाती है? तो उत्तरी, उत्तरी ध्रुव से अगर ये पृथ्वी है तो यहाँ से जो खींची गई यहाँ वाली रेखा है वो क्या कहलाती है? बताइए। वह देशांतर रेखाएं, जो सीधी रेखाएं होती हैं वह देशांतर रेखाएं होती हैं, तथा ये जो ऐसी रेखाएं होती हैं क्षितिज रेखाएं, इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें अक्षांशीय रेखाएं कहते हैं। प्रश्न चौदह है, भारतीय लोकतंत्र के समक्ष चुनौती है, बताइए। भारतीय लोकतंत्र के समक्ष चुनौती क्या है? गुट निरपेक्षता की, धर्मनिरपेक्षता की, सांप्रदायिकता की, या इनमें से कोई नहीं? बताइए, भारतीय लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौती है? सांप्रदायिकता की। अगला प्रश्न है प्रश्न पंद्रह, कि भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? बताइए, भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो वह है उत्तर प्रदेश। भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी, हाँ सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है? सर्वाधिक वर्णित नदी सिंधु है, जिसका उल्लेख पचपन बार हुआ है। लेकिन सबसे पवित्र नदी कौन सी है? वह सरस्वती है। इसका उल्लेख कितनी बार हुआ है? पचास बार। इसको ध्यान रखिएगा, अगर ये सब पूछ लें तो ये भी आपको पता होना चाहिए। सबसे वर्णित नदी कौन सी है? सिंधु है, तो इसका आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न सत्रह है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? बताइए। कृषि था। सिंधु घाटी सभ्यता के मुख्य व्यवसाय जो था वह कृषि था। सिंधु सभ्यता में बृहत स्नानागार कहाँ पाया गया? बताइए, बृहत स्नानागार कहाँ पाया गया है? मोहनजोदाड़ो में पाया गया है, इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न है कि हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए साक्ष्य, हाँ तो जुते हुए खेतों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? इसको आप बताइए। ये तो सबको पता होना चाहिए, जुते हुए खेतों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से मिले हैं, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न बीस है, सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? बताइए, सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? कालीबंगा से, जिसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न बीस था कि सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला। चलिए अगले प्रश्न देखते हैं। ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम संबंधित है, बताइए। ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम किससे संबंधित है? बाढ़ से, पानी संरक्षण से, कृषि की वृद्धि से या दुग्ध उत्पादन से? तो ऑपरेशन फ्लड जो था वह दुग्ध उत्पादन से, जो श्वेत क्रांति हुई थी उससे संबंधित था। तथा श्वेत क्रांति के जनक कौन से? वर्गीज कुरियन, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न बाईस, गद्य और पद्य दोनों में रचित वेद कौन सा है? वह यजुर्वेद है। इसको आप ध्यान रखिएगा, गद्य और पद्य दोनों में रचित वेद कौन सा है? वह यजुर्वेद है। इसको ध्यान रखिएगा, दो हज़ार सोलह पेपर में भी आया है यह प्रश्न।
अगला प्रश्न है, मनरेगा योजना भारत सरकार द्वारा शुरू की गई थी कब? बताइए इसका उत्तर 2006 में। मनरेगा योजना जो है वह 2006 में शुरू गई थी। अगला प्रश्न है, नगर निगम का सर्वोच्च निर्वा-, निर्वाचित अधिकारी कहलाता है, बताइए इसको। यह 2018 का प्रश्न है, इसको बताइए, 2018 का प्रश्न है। नगर निगम का सर्वोच्च निर्वाचित अधिकारी कौन है? वह मेयर होता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न 25, जिले में परिवार कल्याण के कार्य कौन करवाता है? तो बताइए, जिले में परिवार कल्याण के कार्य कौन करवाता है? मुख्य चिकित्सा अधिकारी जो होता है वह जिले में परिवार कल्याण के कार्य करवाता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न 26 है, राजुक कौन थे? बताइए, राजुक कौन होते थे? मौर्य शासन में जो न्यायाधीश होते थे उन्हें राजुक कहा जाता था, इसको आप ध्यान रखिएगा। यह 2015 का प्रश्न है। मौर्य काल में जो न्यायाधीश होते थे वे राजुक कहलाते थे। सांची का स्तूप कहाँ है? इसको बताइए, सांची का स्तूप कहाँ है? सांची का स्तूप कहाँ है? वह मध्य प्रदेश में है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सांची का स्तूप जो है वह मध्य प्रदेश में है, इसको आप ध्यान रखिएगा। इंडिका पुस्तक के लेखक, यह तो सबको आना चाहिए। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? बताइए, इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? मेगास्थनीज है, ध्यान रखिएगा। इंडिका पुस्तक के लेखक। और कौटिल्य की बुक कौन का नाम क्या है? अर्थशास्त्र, इसको आप ध्यान रखिएगा। कौटिल्य की बुक का नाम अर्थशास्त्र है। शक संवत 78 ईस्वी में चलाया था। शक संवत किसने चलाया था? बताइए, शक संवत किसने चलाया था? कनिष्क द्वारा। कनिष्क किस वंश का शासक था? कनिष्क कुषाण वंश का शासक था, इसको आप ध्यान रखिएगा। कनिष्क जो था वह कुषाण वंश का शासक था। प्रश्न 30 है, पंचवर्षीय योजनाओं का अंतिम रूप देता है। बताइए, पंचवर्षीय योजनाओं का अंतिम रूप कौन देता है? पंचवर्षीय योजनाओं का अंतिम रूप कौन देता है? और प्रधानमंत्री देता है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, पंचवर्षीय योजनाओं का अंतिम रूप प्रधानमंत्री देता है। चलिए प्रश्न 31 देखते हैं। प्रश्न 31 है, सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? यह तो सबको पता होना चाहिए, सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? बुध। इसका ट्रिक है बुशमैन पृथ्वी पर रहता था, तो बुध शुक्र पृथ्वी मंगल हो गया तथा ऐसे ही है, तो बुध सबसे निकट है। प्रश्न 32 है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? दिशा, दूरी व प्रतीक मानचित्र के घटक हैं, बिल्कुल ये सही है। मानचित्र का नीचे का सिरा उत्तर दिशा में होता है, ये सही है? नहीं। मानचित्र का जो ऊपर का सिरा होता है ये उत्तर होता है, ये नीचे का सिरा क्या होता है? दक्षिण होता है। तो जो सही नहीं है वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहाँ कहते हैं? बताइए, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहते हैं? 180 देशांतर को, जीरो डिग्री देशांतर को, जीरो से 180 डिग्री पूर्वी देशांतर तक या जीरो से 180 डिग्री प-, पश्चिमी देशांतर तक। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहते हैं? 180 डिग्री देशांतर जो ऐसे आती है उसे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। नीला ग्रह कहते हैं, बताइए नीला ग्रह किसे कहते हैं? पृथ्वी कहते हैं, तो पता ही होना चाहिए नीला ग्रह किसे कहते हैं, पृथ्वी कहते हैं। हड़प्पा सभ्यता में स्थित सब स्थल कालीबंगा स्थित है, बताइए कालीबंगा कहाँ स्थित है? कालीबंगा कहाँ स्थित है? वह गुजरात में, इसको आप ध्यान रखिएगा, कालीबंगा गुजरात में स्थित है। प्रश्न 36 है, मुद्रण कला के आविष्कार थे, बताइए मुद्रण कला के आविष्कारक कौन थे? बताइए।
जो मुद्रण कला है उसके आविष्कारक चीनी थे तथा भारत में सर्वप्रथम मुद्रण कला के बारे में किसने सोचा था? मोहम्मद बिन तुगलक ने। इसको ध्यान रखिएगा, मोहम्मद बिन तुगलक ने। सांकेतिक मुद्रा भी इसे कहते हैं। जैन धर्म के संस्थापक कौन थे बताइए? जैन धर्म के संस्थापक कौन थे इसको आप बताइए। ऋषभदेव थे, महावीर स्वामी थे, पार्श्वनाथ थे या अरिष्टनेमी? तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर जिसे कहते हैं वही संस्थापक थे, ऋषभदेव थे। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था अशोक के काल में, अजातशत्रु काल में, कालाशोक के काल, काल में या कनिष्क के शासन काल में बताइए। अड़तीसवें का प्रश्न बताइए, इसका उत्तर हो जाएगा अजातशत्रु काल में। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? अजातशत्रु काल में हुआ था। अगला प्रश्न है, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था 321 में, 322 ईस्वी पूर्व में, 324 ईस्वी पूर्व में या 326 ईस्वी पूर्व में? सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? 326 ईस्वी पूर्व में। इसको आप ध्यान रखिएगा, यह प्रश्न 2019 में आया था। सिकंदर ने भारत में आक्रमण कब किया था? 326 ईस्वी पूर्व में। इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब अगले प्रश्न देखते हैं। चालीसवां प्रश्न है कि देशांतर रेखा का दूसरा नाम क्या है बताइए। देशांतर रेखा का दूसरा नाम क्या है? मैकमोहन रेखा, मध्याह्न रेखा, मकर रेखा या इनमें से कोई नहीं? तो देशांतर रेखा का दूसरा नाम क्या है? मध्याह्न रेखा। देशांतर रेखा का दूसरा नाम मध्याह्न रेखा है। हमारे सौरमंडल में ग्रहों की कुल संख्या कितनी है वर्तमान में कितनी है बताइए? हमारे सौरमंडल में कुल ग्रहों की संख्या वर्तमान में 8 है, पहले 9 थी, लेकिन प्लूटो को जो है वह बौना ग्रह के रूप में मान लिया गया है। तो अब बौनो ग्रह की संख्या कितनी है? 5 है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पुच्छल तारे बने होते हैं भाई बयालीसवां बताइए। पुच्छल तारे बने होते हैं चट्टानों के आकाशीय पिंड से, बर्फ के आकाशीय पिंड से, धूल के आकाशीय पिंड से या चट्टानों, बर्फ, धूल और गैस। तो इन सभी के मिश्रण से बने होते हैं। पुच्छल तारे जो होते हैं इन सभी के मिश्रणों से बने होते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है कि एक पूर्णिमा से दूसरी पूर्णिमा तक अपनी कलाओं पूरा करने में चंद्रमा का लगने वाला समय बताइए। एक पूर्णिमा से दूसरी पूर्णिमा आने तक चंद्रमा को अपनी पूरी करने में कितना समय लगता है? 31 दिन लगता है, एक महीने लगते हैं। तो इसको आप ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है बताइए। हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है? सन John Marshall, R D Banerjee, A Cunningham या दयाराम साहनी। तो हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है? दयाराम साहनी। इसको आप ध्यान रखिएगा। किस सभ्यता को नील नदी का वरदान कहते हैं बताइए। नील नदी का वरदान किसे कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। असीरियक सभ्यता को, मेसोपोटामियक सभ्यता को, बेबीलोनियन सभ्यता को या मिस्र की सभ्यता को? तो नील नदी कहाँ है? मिस्र में है, काहिरा में। तो नील नदी का वरदान मिस्र की सभ्यता कहते हैं। तथा मिस्र की राजधानी क्या है? काहिरा है। इसको आप ध्यान रखिएगा, मिस्र की राजधानी काहिरा है। सूर्य के ग्रहों की संख्या कितनी है? सूर्य के ग्रहों की संख्या कितनी है बताइए। सूर्य के ग्रहों की संख्या कितनी है? 8 है। वे रेखाएं जो भूमध्य रेखा के समानांतर बताइए। वे रेखाएं जो भूमध्य रेखा के समानांतर उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव के तथा पश्चिम की ओर खींची जाती हैं कहलाती हैं। मतलब बताइए सैंतालीसवें का प्रश्न बताइए कि जो ऐसे खींची जाती हैं, पूर्व से पश्चिम की ओर खींची जाती हैं, भूमध्य रेखा के समानांतर होती हैं। भूमध्य रेखा जीरो डिग्री जिसे कहते हैं, तो वे अक्षांश रेखाएं ही तो होती हैं, दिशांतर रेखाएं तो ऐसे खींची जाती हैं उत्तर ध्रुव से दक्षिण ध्रुव की ओर। अगला प्रश्न है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, आ तथा बा दोनों या इनमें से कोई नहीं? बताइए। तो भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित। भारत कहाँ स्थित है? अगर ये पूरा मान लीजिए पृथ्वी है तो भारत यहाँ स्थित है, तो भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। अगर उत्तरी पूर्वी दे दिया तो उत्तरी पूर्वी होगा, क्योंकि इस साइड है तो उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न उनचास है, वैदिक काल में एक ही वंश के लोगों को क्या कहा जाता था? बताइए। वैदिक काल में एक ही वंश के लोगों को वंशज कहा जाता था, इसको आप ध्यान रखिएगा। ग्रह का अंग्रेजी भाषा में कहते हैं, ग्रह को अंग्रेजी भाषा में प्लेनेट कहते हैं, इसको तो सबको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है इक्यावन, महात्मा बुद्ध के गृहत्याग के बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा गया है? तो गृहत्याग को क्या कहा गया है बताइए? महाभिनिष्क्रमण, महापरिनिर्वाण, धर्मचक्र प्रवर्तन या परिग्रह। तो गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा गया तथा जो उनकी मृत्यु हुई है उसे महापरिनिर्वाण कहा गया, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा गया। स्यादवाद किस धर्म का दर्शन का मूल आधार? स्यादवाद किसमें था? मतलब स्यादवाद का अर्थ है कि है भी नहीं है, मतलब एक मत नहीं होते हैं जिसमें, तो वह किससे है? जैन धर्म संबंधित है। स्यादवाद जो है, स्यादवाद का अर्थ क्या है? शायद। स्यादवाद का अर्थ है शायद, मतलब किसी भी चीज़ में वो नहीं है, इनको मतलब क्लैरिटी नहीं है कि है भी नहीं है, तो इसे ही जैन धर्म का है ये मूल आधार। श्वेतांबर और दिगंबर जो है वह किस संप्रदाय संबंधित है बताइए? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ईसाई धर्म या वैष्णव धर्म? श्वेतांबर और दिगंबर किससे संबंधित है? जैन धर्म। तथा बौद्ध धर्म से कितन क्या संबंधित है? महायान और हीनयान, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह, पृथ्वी के सबसे निकट कहाँ बताइए? पृथ्वी के सबसे निकट कौन सा है? जैसे बुध बताया पहले, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। पृथ्वी के सबसे निकट कौन सा है? शुक्र है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। शुक्र जो है वह पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह है। हड़प्पा नामक स्थल किस प्रांत से संबंधित है बताइए? हड़प्पा नामक स्थल जो है वर्तमान में वह किस प्रांत से संबंधित है? बिहार से, उत्तर प्रदेश से, पंजाब से या हरियाणा से? तो वह किससे संबंधित है? हड़प्पा जो अभी है वह पंजाब से संबंधित है। अगला प्रश्न है कि मोहनजोदाड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस धातु की बनी थी? तो जो नर्तकी मूर्ति प्राप्त हुई है यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वह 2015 में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। वह कांसे से बनी थी, कांसे की मूर्ति मिली है, मोहनजोदाड़ो मिली है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि मेसोपोटामिया किस देश से संबंधित है? तो मेसोपोटामिया जो है, जहाँ मेसोपोटामिया की सभ्यता ने फली फूली, वह कहाँ संबंधित है? वह ईरान से संबंधित है। ईरान इराक वैसे होता है, इन दोनों से सम्मिलित थी, लेकिन पूरे तरीके से देखा जाए तो वह ईरान होगा। अगला प्रश्न है, पिता शब्द हिंदी है, इसका फारसी शब्द क्या है? पिता शब्द का फारसी शब्द क्या है बताइए?
पादर शब्द जो है वह पिता शब्द का हिंदी है, इसीलिए फारसी में पादरी कहा जाता था, फादर को पादरी कहा जाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि उनसठवां, कौन सा साहित्य धर्मेतर साहित्य है? धर्मेतर साहित्य कौन सा है? राजतरंगिणी, जातक कथा, महाभारत या रामायण। मतलब धर्मेतर साहित्य मतलब जो विभिन्न धर्म उदय हुए थे उनके बाद जो जन मतलब धर्म से ऊपर है, मतलब धर्म के संबंधित साहित्य नहीं है। तो राजतरंगिणी जो है वह धर्म से संबंधित साहित्य नहीं है ना, बाकी सब तो हैं। तो धर्मेतर साहित्य कौन है? वह राजतरंगिणी। चलिए अगला प्रश्न साठ देखते हैं। साम का अर्थ है, साम का अर्थ बताइए। साम का अर्थ क्या है? यज्ञ, मंत्र, स्तुति या ज्ञान। साम का अर्थ क्या है? गान। इसको आप ध्यान रखिएगा। साम का अर्थ यह 2018 का प्रश्न है। साम का अर्थ क्या है? ज्ञान। इसको आप ध्यान रखिएगा। श्याम का अर्थ क्या है? ज्ञान। वेदांग कितने हैं? वेदांग बताइए, वेदांग कितने हैं? सात हैं, छः हैं, पाँच या तीन हैं? तो वेदांग कितने हैं? छः हैं। इसको आप ध्यान रखिएगा, वेदांग कितने हैं? छः हैं। गैर मान्यता विवाह कौन सा है? गैर मान्यता विवाह कौन सा? ब्रह्म विवाह, गंधर्व, प्रजापति या आर्य। तो गैर मान्यता विवाह कौन सा है? गंधर्व विवाह जो था उस समय गैर मान्यता विवाह माना जाता था। अगला प्रश्न है तिरसठवां, उत्तर वैदिक कालीन संदेशवाहक कहलाता है। उत्तर वैदिक कालीन में जो संदेशवाहक होते थे वह क्या कहलाते थे? दूत कहलाते थे, पा, पालागल कहलाते थे, उग्र कहलाते थे, डाकिया। डाकिया तो वर्तमान काल में उस समय दूत कहलाते थे, जो उस समय संदेशवाहक थे वे दूत कहलाते थे। प्रश्न चौंसठ है, बुद्ध के समकालीन सम्राट कौन था? बताइए, बुद्ध के समकालीन सम्राट कौन था? यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बुद्ध के समकालीन सम्राट कौन था? वह अशोक था। इसको आप ध्यान रखिएगा। यह 2015 का प्रश्न है। जितने भी प्रश्न इसमें मैं बता रहा हूँ उसमें से 90% प्रश्न जो हैं वह प्रीवियस ईयर है, तो इसलिए प्रीवियस ईयर प्रश्न रिपीट भी होते हैं, इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा। बुद्ध के समकालीन सम्राट कौन था? वह अशोक था। प्रश्न पैंसठ है कि इतिहास घटनाओं या विचारों की उन्नति का सुसंबंध विवरण है। बताइए, यह कथन किसका है? कथन वाले एक दो प्रश्न आ सकते हैं, इस पर आप ज़्यादा ध्यान भी मत दीजिएगा, लेकिन मैं अब आपको बता दे रहा हूँ कि इतिहास घटनाओं या विचारों संबंधित की उन्नति का सुसंबद्ध विवरण है। यह किसका कथन है? यह रैम्पसन का विवरण है, या रैम्पसन का कथन है। अगला प्रश्न है, पूरा पाषाण काल की महत्वपूर्ण उपलब्धि बताइए। पूरा पाषाण काल की महत्वपूर्ण उपलब्धि क्या थी? पहिए का आविष्कार, आग की खोज, कृषि का आरंभ या स्थायी जीवन की शुरुआत। बताइए, पूरा पाषाण काल की महत्वपूर्ण उपलब्धि क्या थी? आग की खोज, इसको आप ध्यान रखिएगा। पहिए का आविष्कार हुआ था, बताइए पहिए का आविष्कार कब हुआ था? पहिए का आविष्कार नव पाषाण में कब हुआ था। तथा अग्नि का मैंने ऊपर बताया, अग्नि का कब हुआ था? पूरा पाषाण काल में, इसको आप ध्यान रखिएगा। महापाषाण से तात्पर्य है, बताइए महापाषाण से तात्पर्य क्या है? धार्मिक अनुष्ठान से, उपकरणों से, पर्वत श्रृंखला से या समाधियों से? महापाषाण काल, महापाषाण से तात्पर्य किसका है? महापाषाण संबंधित है समाधियों से, इसको आप ध्यान रखिएगा। महापाषाण जो है वह संबंधित है उस समय महापाषाण मतलब जो उस समय दफनाने में जो पत्थर यूज होते थे उसे ही महापाषाण कहता, कहलाते थे प्राचीन काल में, इसको आप ध्यान रखिएगा।
प्रश्न उनहत्तर है, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो सिंधु सभ्यता में जो घर थे वह किससे बनाए जाते थे? वह ईंट से बनाए जाते थे। ये तो सबको पता होना चाहिए, ये ईंट से बनाए तथा यह भी प्रश्न बनता है कि गोल ईंटों का साक्ष्य कहाँ मिला है, गोल ईंट कहाँ होते थे? तो वह चन्हुदड़ों में होते थे। चन्हुदड़ों नामक जगह थी, चन्हुदड़ों में गोल ईंटों के साक्ष्य मिले, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न सत्तर है, मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी इमारत क्या है? मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी इमारत क्या है? वह स्नानागार थी। तो मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी इमारत क्या है? वह स्नानागार थी। अगला प्रश्न है, चंद्रग्रहण कब होता है? चंद्रग्रहण पूर्णिमा पर होता है, अमावस्या पर होता है। चंद्रग्रहण जो है, चंद्रग्रहण पूर्णिमा पर होता है। तथा सूर्य ग्रहण कब होता है? तो इसको ध्यान रखिएगा, सूर्य ग्रहण सूर्य ग्रहण अमावस्या पर होता है। चंद्रग्रहण कब होता है? तो वह पूर्णिमा पर होता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न बहत्तर है, यह आ ही गया प्रश्न बहत्तर, सूर्य ग्रहण की घटना कब होती है? तो यह अमावस्या में होती है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, सूर्य ग्रहण की घटना जो है वह अमावस्या में होती है। पृथ्वी के सबसे दूर ग्रह कौन सा है? शनि, वरुण, बुध या अरुण, बताइए। तो पृथ्वी के सबसे दूर ग्रह कौन सा है? वरुण है, तो इसको ध्यान रखिएगा, पृथ्वी का सबसे दूर ग्रह कौन सा है? अरुण है। प्रश्न चौहत्तर है, गाँव में सार्वजनिक सुविधाओं का प्रबंध करने की व्यवस्था होती है स्वशासन द्वारा, जिला शासन द्वारा, विकास खंड द्वारा या तहसील शासन द्वारा, बताइए। जो गांव में सार्वजनिक सुविधाएं का प्रबंध करने की व्यवस्था होती है वह विकास खंड, मतलब विकास भवन या विकास खंड जो होता है वही सार्वजनिक सुविधाओं को प्रदान करने की व्यवस्था करता है। भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है? एकात्मक शासन व्यवस्था है, दो दलीय है, बहुदलीय है, इनमें से कोई नहीं, बताइए। पचहत्तर में क्या होगा? तो बहुदलीय शासन व्यवस्था है, इसको आप ध्यान रखिएगा, बहुदलीय शासन व्यवस्था है। पृथ्वी का उपग्रह है, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है वह कौन सा है? चंद्रमा। शनि का उपग्रह कौन सा है? टाइटन, इसको आप ध्यान रखिएगा, शनि का उपग्रह कौन सा है? टाइटन। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है बताइए? सतहत्तरवां का प्रश्न, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है, इसको ध्यान रखिएगा। और शुक्र के सिर्फ दो उपग्रह हैं, इसको भी ध्यान रखिएगा, फीबोस और सॉरी सॉरी मंगल के, मंगल के केवल दो उपग्रह हैं, फीबोस और डीमोस, फीबोस डीमोस। और बुध और शुक्र के जीरो ग्रह हैं, बुध के और बुध शुक्र के जीरो उपग्रह हैं, इसको अभी आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न अठहत्तर है, हड़प्पा सभ्यता के रहने वाले थे, हड़प्पा सभ्यता कौन से लोग थे? ग्रामीण थे, शहरी थे? तो हड़प्पा सभ्यता जो उस समय थी वह शहरी व्यवस्था थी, इसको आप ध्यान रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता शहरी व्यवस्था थी। पृथ्वी पर दिन और रात होने का कारण बताइए। पृथ्वी के अक्ष का झुकाव, पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करना, पृथ्वी के सापेक्ष सूर्य की गति, या पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन करना, बताइए। तो पृथ्वी पर जो दिन और रात होता है वह किस लिए होता है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन करना। इसको, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन करना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, जीरो डिग्री अक्षांश को कहते हैं, बताइए। जीरो डिग्री अक्षांश को क्या कहते हैं? जीरो डिग्री अक्षांश मतलब जो ये इधर से जाती है, ये यही जीरो डिग्री अक्षांश है। इसको क्या कहते हैं? जैसे देख रहे हैं यह दोनों पृथ्वी को बराबर, पृथ्वी को बराबर भागों में बांट रही है, तो इसे क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा कहते हैं। जीरो डिग्री अक्षांश को क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा। इसको आप ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है, भूमध्य रेखा पर सूर्य की किरणें कब सीधी पड़ती हैं? बताइए, भूमध्य रेखा पर सूर्य की किरणें कब सीधी पड़ती हैं? 21 जून को। इसको आप ध्यान रखिएगा, 21 जून को भूमध्य रेखा पर सूर्य की किरणें हमेशा सीधी पड़ती हैं। ग्राम पंचायत के सदस्य चुने जाते हैं 5 वर्ष के लिए, इसको भी ध्यान रखिएगा। और ग्राम पंचायत के जो सदस्य होते हैं वह 5 वर्ष के लिए चुने जाते हैं। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में अयस शब्द का प्रयोग हुआ है, ऋग्वेद में अयस शब्द का प्रयोग किस लिए हुआ है? बताइए। सोने के अर्थ में, चांदी के अर्थ में, तांबे के अर्थ में या लोहे के अर्थ में? तो ऋग्वेद में अयस शब्द का उत्पत्ति लोहे के शब्द के रूप में किया गया है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। ऋग्वेद में या 2018 में प्रश्न आया था, ऋग्वेद में जो अयस शब्द का प्रयोग हुआ है वह लोहे के रूप में किया गया है। प्रश्न 84 है, अभिधम्म पिटक किस बौद्ध संगीति में संकलित किया गया था? बताइए। तो अभिधम्म पिटक जो बनाया गया था वह द्वितीय बौद्ध संगीति में बनाया गया था, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। अभिधम्म पिटक जो बौद्ध धर्म संग, बौद्ध धर्म से संबंधित है वह द्वितीय बौद्ध संगीति में बनाया गया था। सौरमंडल का मुखिया कौन है? नाम से ही पता चल रहा है सौरमंडल तो सूर्य ही हो इसका मुखिया होगा ना, जिसके नाम से ही संबंधित होता है। अगर परिवार में किसी पांडे परिवार लिखा गया तो अब उसका मुखिया पांडे ही तो होगा कोई, तो सौरमंडल है तो सौर सूर्य ही होगा। विश्व का सबसे गहरा सागर बताइए, विश्व का सबसे गहरा सागर कौन सा है? प्रशांत महासागर होगा। विश्व का सबसे गहरा सागर या सबसे बड़ा सागर कौन सा है? वह प्रशांत महासागर। नासा की स्थापना कब हुई थी बताइए? नासा की स्थापना यह भी 2018 में प्रश्न आ चुका है। नासा का स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। नासा का स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। नगर पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? नगर पंचायत का कार्यकाल 5 वर्ष हो। लगभग सभी जितनी भी समितियां होती हैं या जितनी भी संबंधित होते हैं वह सबका कार्यकाल 5 वर्ष ही होता है लगभग। वैदिक ग्राम का मुखिया कहलाता था, तो वैदिक ग्राम में मुखिया क्या कहते थे? कुलप कहते थे, विश्पति कहते थे, ग्रामिक कहते थे या ग्रामीणी कहते थे? तो बताइए वैदिक ग्राम में मुखिया क्या कहते थे? ग्रामीणी कहते थे, इसको आप ध्यान रखिएगा। कुल के कुल के प्रधान को क्या कहते थे? कुलप कहते थे। कुल के प्रधान को कुलप कहते थे, लेकिन ग्रामीणी किसे कहते थे? वैदिक काल में मुखिया को ग्रामीणी कहते थे। अगला प्रश्न है प्रश्न 90, किस हड़प्पा स्थल से कांस्य नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है? बताइए किस स्थल से कांस्य की नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 2016 में आया था। मोहनजोदाड़ो से कांस्य नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई थी। प्रश्न तीन तरीके से बनते हैं कि किस स्थल से नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई थी, तो मोहनजोदाड़ो से होगी। मोहनजोदाड़ो में जो नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई थी वह किस मेटल से बनी थी, तो उसमें क्या हो जाएगा? कांस्य से बनी थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न देखते हैं, प्रश्न इक्यानवे। प्रश्न इक्यानवे है, ग्लोब पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी होती है, बताइए दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी कहाँ होती है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी हो जाती है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के निवासियों का मुख्य भोजन क्या था? सिंधु घाटी के निवासियों का मुख्य भोजन क्या था? गेहूं था, चावल था, जौ था, तीनों था, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। लीप वर्ष में फरवरी कितने दिन की होती है बताइए? लीप वर्ष में फरवरी कितने दिन की हो जाती है? 29 दिन की होती है। वो साधारण में कितनी होती है? 28। लीप वर्ष में एक साल में कितने दिन हो जाते हैं? तीन सौ छियासठ। साधारण वर्ष में 365, इसको आप ध्यान रखिएगा। लीप वर्ष कितने वर्ष बाद आता है? तो लीप वर्ष हर 4 वर्ष बाद आता है। 2000 जैसे हुआ तो उसके बाद 2004, इसको आप ध्यान रखिएगा। कन्फ्यूशियस का जन्म कहाँ हुआ था बताइए? कन्फ्यूशियस का जन्म कहाँ हुआ था?
कन्फ्यूशियस का जन्म चीन में हुआ था, इसको आप ध्यान रखिएगा, कन्फ्यूशियस का जन्म चीन में हुआ था। अगला प्रश्न है, चीन का प्रसिद्ध दार्शनिक कौन था? चीन का लाओत्सो, कन्फ्यूशियस, ए और बी दोनों या कोई नहीं? तो चीन का प्रसिद्ध दार्शनिक कौन था? दोनों थे, लाओत्सो भी था, कन्फ्यूशियस भी था, ए और बी दोनों हो जाएगा। प्रश्न सत्तानवे है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड कहलाते हैं, बताइए। सूर्य के चारों ओर जो परिक्रमा करते हैं वे खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? वे ग्रह कहलाते हैं। ये प्रश्न दो बार आ चुका है, ये 2016 में भी आया था, 2022 में भी आया था, इसको आप ध्यान रखिएगा। सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? ग्रह कहलाते हैं। प्रश्न अट्ठानवे है, वायुमंडल के किस स्तर में सर्वाधिक मौसमी घटनाएं होती हैं? बताइए। मौ-, सर्वाधिक मौसमी घटनाएं किस स्थल पे हो जाती हैं? समताप मंडल में ही हो जाती हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि सांख्य दर्शन के प्रवर्तक, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन है? बताइए। प्रश्न निन्यानवे बताइए, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कपिल मुनि है। सौवां प्रश्न है कि महाभारत को अन्य किन नामों से जाना जाता था? जैन संहिता, सप्तसहस्त्री संहिता या ए और बी दोनों? तो महाभारत में महाभारत को जैन संहिता नाम से भी जाना जाता था, सप्तसहस्त्री संहिता नाम से भी जाना जाता था, तो ए और बी दोनों हो जाएगा। चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए? बताइए। सत्यमेव जयते जो है वह मुंडकोपनिषद से लिए गया, इसको आप ध्यान रखिएगा, सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिए गया। अस्तोमा सदगमय लिया गया है, बताइए अस्तोमा सदगमय कहाँ से लिया गया है? अस्तोमा सदगमय ऋग्वेद से लिया गया, इसको आप ध्यान रखिएगा, अस्तोमा सदगमय ऋग्वेद से लिया गया है। आर्यभट्ट थे खगोल शास्त्री, इतिहासकार, नाटकार या पुरातत्वविद? बताइए आर्यभट्ट कौन थे? आर्यभट्ट खगोल शास्त्री थे तथा इनकी पुस्तक क्या है? आर्यभट्टियम। इन्होंने अपनी पुस्तक आर्यभट्टियम नाम से लिखी थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक, आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक कौन है? एडम स्मिथ तथा इनका जन्म कहाँ है? स्कॉटलैंड में, इसको आप ध्यान रखिएगा। इनकी बुक का क्या नाम है? Wealth of nation. इनकी बुक का नाम वेल्थ ऑफ नेशन है, इसको आप ध्यान रखिएगा। नगर निगम के सदस्यों का कार्यकाल होता है, बताइए। नगर निगम के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। हड़प्पा के निवासी किस युग में थे? बताइए। हड़प्पा के निवासी किस युग में थे? उत्तर पाषाण युग में, कांस्य युग में, लौह युग में या ताम्र पाषाण युग में? तो हड़प्पा निवासी लोग जो ताम्र पाषाण युग में थे। एक सौ सात है, वर्षा ऋतु है। वर्षा ऋतु कब से शुरू होती है? वर्षा ऋतु जो है वह पंद्रह जून से शुरू होकर पंद्रह सितंबर तक होती है, इसको आप ध्यान रखिएगा, पंद्रह जून से पंद्रह सितंबर। अगला प्रश्न है, सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण जो है वह सबसे प्राचीन पुराण है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तथा पुराण कितने हैं? पुराण की संख्या कितनी है? अट्ठारह पुराण है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तथा सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? वह मत्स्य पुराण है। संसार का पहला पालतू पशु यह तो सबको पता होना चाहिए, कुत्ता है। सेकंड कौन सा है? वह सेकंड जो है वह घोड़ा है, इसको आप ध्यान रखिएगा। सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह बताइए। इसमें तो लगभग लोग यम लगाएंगे, लेकिन यम गलत होगा, क्योंकि यम जो है वह बौना ग्रह है, अब ग्रह नहीं माना जाता है। सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? वह वरुण है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, वरुण जो है वह सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह है।
चलिए अब अगले प्रश्न देखते हैं। 111 है, खुदाई द्वारा ऐतिहासिक तथ्यों का पता लगाने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो ऐतिहासिक तथ्यों को जो पता लगाते हैं उसे क्या कहते हैं? पुरातत्वविधि। सा होगा इसका आंसर पुरातत्वविधि। वेदों की संख्या कितनी है? वेद कितने हैं? चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद तथा लास्ट कौन सा था? अथर्ववेद। 113 प्रश्न है, मेसोपोटामिया की सभ्यता का जन्म कब हुआ था? यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 2013 में आया था, 2019 में भी आया था। मेसोपोटामिया की सभ्यता का जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ था? दजला फरात नदी घाटी के किनारे। दजला फरात नदियाँ जो थी उनके किनारे मेसोपोटामिया सभ्यता का जन्म हुआ था। तथा नील नील नदी घाटी किनारे कौन सी सभ्यता उपजी थी? मिस्र की सभ्यता, इसको आप ध्यान रखिएगा। और सिंधु नदी की सभ्यता तो सिंधु नदी किनारे हुई थी। <clears throat> संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे, बताइए संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इसको आप ध्यान रखिएगा। तथा अस्थायी अध्यक्ष अगर पूछ लेगा, अस्थायी तो कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे, सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वह अस्थायी सदस्य थे, इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न 115 है, जैसे किस, किसी ग्राम सभा की कुल जनसंख्या 3000 है तो उसकी ग्राम पंचायत के सदस्य की संख्या होगी, बताइए। अगर किसी ग्राम सभा की जनसंख्या 3000 है तो उसकी ग्राम सदस्यों की संख्या 13 होगी, इसको आप ध्यान रखिएगा। <clears throat> प्रश्न 116 है, कैनियन का निर्माण होता है, कैनियन का निर्माण कब होता है? नदी द्वारा, हवा द्वारा, ग्लेशियर द्वारा या समुद्री लहरों द्वारा, बताइए। कैनियन का निर्माण, दर्रे का निर्माण नदियों द्वारा होता है। नदी जब बहुत तेज पहाड़ों को काट देती हैं तो जो पहाड़ों के बीच में गैप हो जाता है उसे ही कैनियन या दर्रा कहते हैं। भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य, सबसे लंबी तटरेखा कौन सी है बताइए? 117 बताइए। सबसे लंबी तटरेखा है गुजरात की, इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब इसके लघु उत्तरीय प्रश्न देखते हैं। अति लघु उत्तरीय में पहला प्रश्न है, ग्राम पंचायत का महत्व बताइए। ग्राम पंचायत का महत्व, ग्राम से संबंधित निर्णय ग्राम पंचायत में लिए जाते हैं। तो ग्राम से संबंधित जितने भी निर्णय हैं वह ग्राम पंचायत में लिए जाते हैं तथा गांव के लोग अपनी स्थानीय समस्याओं को ग्राम पंचायत से सुलझा लेते हैं, जिससे उनके समय, संपत्ति तथा संसाधनों की बचत होती है। तो ग्राम पंचायत का महत्व क्या है कि ग्राम से संबंधित निर्णय ग्राम पंचायत में लिए जाते हैं। अगला प्रश्न है कि ग्राम शिक्षा समिति का अध्यक्ष, तो ग्राम शिक्षा समिति का अध्यक्ष ग्राम प्रधान होता था। प्रश्न है कि दीवार में टंगे हुए मानचित्र में ऊपर और नीचे दिशाओं के नाम लिखे। तो मानचित्र जो होता है उसमें ऊपर क्या होता है? ऊपर उत्तर होता है तथा नीचे क्या होता है? दक्षिण होता है। इधर पूर्व होता है, इधर पश्चिम होता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। इधर पश्चिम होता है तो मानचित्र में टंगे हुए ऊपर का क्या होता है? उत्तर होता है तथा नीचे दक्षिण होता है। मानचित्र में नदी और कुओं का दर्शाने का प्रतीक, तो नदी को कैसे दर्शाया जाता है? ऐसे ऐसे ऐसे, तथा कुओं कैसे दर्शा सकते हैं? कुओं को ये ऐसे दर्शाया जाता है, इसको आप ध्यान रखिए। एक गोला, उसके बाद उसमें थोड़ा सा और बिंदु लगा के ऐसे कुओं को ऐसे दर्शाया जाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। प्रश्न पाँच है, मानचित्र करते समय निम्नलिखित को प्रदर्शित करने के लिए उनका संकेत बताइए। पोस्ट ऑफिस को कैसे दर्शाते हैं? पीओ लिख के।
पोस्ट एवं टेलीग्राफ ऑफिस टीओ और पुलिस स्टेशन को पीएस लिखते हैं। चलिए अगला प्रश्न है कि पंचायत व्यवस्था के कार्य करने के तीन स्तर बताइए। तो पंचायत व्यवस्था तीन स्तरीय होती है तथा इसमें कौन सा होता है? ग्राम पंचायत होते हैं, क्षेत्र पंचायत होते हैं तथा जिला पंचायत। तो पंचायत व्यवस्था तीन स्तरीय होती है, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायत। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न इसमें मैं आपको बताता हूँ क्योंकि अब पेपर बहुत क्लोज ही आ गया है, तो इसमें इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो प्रीवियस ईयर है। आग की खोज किस प्रकार हुई थी बताइए। आग की खोज जो है वह किस प्रकार हुई थी? पूरा का पाषाण काल के औजार बनाने हेतु लोग एक पत्थर से दूसरे पत्थर पर चोट मारते थे। तो पूरा पाषाण काल में औजार बनाने वाले लोग एक पत्थर से दूसरे पत्थर पर चोट मारते थे। एक पत्थर से दूसरे पत्थर से टकराने पर आग की चिंगारी निकलती, जिससे उन्हें आग का ज्ञान हुआ। आग इस युग की महान खोज थी। गायत्री मंत्र का संबंध ऋग्वेद से, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तथा महाभारत का पूरा नाम जयसिंहता है, इसको मैंने बता ही दिया। चलिए अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट जो है देखते हैं। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तारा किसे कहते हैं? वह आकाशीय पिंड जो अपने प्रकाश से प्रकाशित होता है और प्रकाश तथा उसमें वितरित करता है, तारा कहलाता है। बताइए, वह आकाशीय पिंड जो अपने प्रकाश से प्रकाशित होता है, जिसका मतलब अपना खुद का प्रकाश होता है, उसे तारा कहते हैं। साधारण शब्दों में यही कह सकते हो, वे आकाशीय पिंड जिनका अपना खुद का प्रकाश होता है वे तारा कहलाते हैं, तथा वे आकाशीय पिंड जिनका अपना खुद का प्रकाश नहीं होता वे क्या कहलाते हैं? वे ग्रह कहलाते हैं। परिभ्रमण का अर्थ क्या है? आकाशीय पिंड जब अपने अक्षस्थल पर घूमता है तो उसे परिभ्रमण कहते हैं। मतलब अपने अक्ष पर घूमना जो होता है उसे परिभ्रमण कहते हैं। तथा किसी ग्रह या उपग्रह या किसी भी आकाशीय पिंड के चारों ओर चक्कर लगाने क्या कहते हैं? परिक्रमण कहते हैं। तो इसको आप ध्यान रखिएगा। आकाश गंगा किसे कहते हैं? ब्रह्मांड में बड़े बड़े समूहों में खरबों तारे पाए जाते हैं। तारों के ऐसे किसी समूह को आकाशगंगा कहते हैं। तथा हमारी आकाशगंगा क्या नाम है बताइए? हमारी आकाशगंगा क्या नाम है? मिल्की वे। इसको आप ध्यान रखिएगा, हमारी आकाशगंगा का नाम मिल्की वे है। इसको भी आप लिख सकते हैं, नंबर अच्छे मिलेंगे उसके बाद। अगला प्रश्न है, क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं? सूर्य के चारों ओर ग्रहों तथा उपग्रहों के अतिरिक्त छोटे छोटे पिंड भी चक्कर लगाते हैं। इन आकाशीय पिंडों को ही क्षुद्र ग्रह कहते हैं। तो ये मंगल और बृहस्पति ग्रह के मध्य पाए जाते हैं। तो ये जो क्षुद्र ग्रह है वह मंगल एवं बृहस्पति ग्रह के बीच में पाए जाते हैं। ये मंगल ग्रह की ऑर्बिट है, ये बृहस्पति, तो ये बीच में जो है वे क्षुद्र ग्रह यहाँ पाए जाते हैं। इसको आप ध्यान रखिएगा। कांसा धातु किन धातु से मिलकर बनी है? तो कांसा धातु जो जो ब्रॉन्ज होता है वह तांबा और जस्ता से मिलकर बनी है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, कांसा जो है वह तांबा और जस्ता से मिलकर बनती है। तथा जो मोहनजोदाड़ो में मूर्ति मिली थी वह कांस कांसे से मिली थी, इसीलिए मोहनजोदाड़ो को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं। इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है चौबीस, वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत किन लोगों को क्षत्रिय कहा जाता था? जो लोग शत्रुओं से युद्ध करते थे तथा अपनी प्रजा का रक्षा करते थे वे क्षत्रिय कहलाते थे। तथा जो धर्म की बात करते थे वे क्या कहलाते थे? वे ब्राह्मण कहलाते थे। इसको आप ध्यान रखिएगा। प्राचीन भारत के दो महाकाव्य का नाम क्या है? प्राचीन भारत में दो महाकाव्य कौन कौन से थे? महाभारत और रामायण। विश्व दुखों से भरा है यह सिद्धांत बुद्ध ने कहाँ प्राप्त किया? उपनिषदों से। इसको आप ध्यान रखिएगा, बुद्ध विश्व दुखों से भरा है यह सिद्धांत बुद्ध ने कहाँ से प्राप्त किया? उपनिषदों से। जैन धर्म के संस्थापक, जैन धर्म के संस्थापक ऋषभ देव थे। इसको तो मैंने बता ही दिया, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर जो थे वही संस्थापक थे।
अगला प्रश्न है, अष्टांगिक मार्ग क्या है? अष्टांगिक मार्ग क्या है? अष्टांगिक मार्ग गौतम बुद्ध द्वारा निर्वाण प्राप्ति द्वारा हेतु बताया गया मार्ग है। इसके आठ नियम है। अष्टांगिक मार्ग मतलब क्या है? दुखों से जो निवारण है किस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है, उसके बारे में आठ मार्ग बताए थे। वही अष्टांगिक मार्ग है जो है सम्यक दृष्टि, सम्यक स्मृति, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम या सम्यक समाधि। इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि पाषाण युग को कितने भागों में बांटा गया? बताइए, पाषाण युग को कितने भागों में बांटा गया है? तीन युगों में बांटा गया, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल तथा नौ पाषाण काल। इसको आप ध्यान रखिएगा, पाषाण युग को तीन भागों में बांटा गया, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल तथा नौ पाषाण काल। चार वेदों के नाम बताइए, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद जो है वो चार वेदों के नाम है। अगला प्रश्न है, शब्द सप्त सैंधव के अंतर्गत आने वाली नदियों के नाम बताइए। सप्त सैंधव किन नदियों कहते थे? सिंधु, सरस्वती, शतुद्री जिसे सतलज कहते थे, वितस्ता या झेलम, अस्किनी, चिनाब, परुष्मणि, रावी या बिपाशा, ये सप्त सैंधव की नदियां थी। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद के अधिकांश मंत्रों किस देवता को समर्पित थे? तो ऋग्वेद के जो अधिकांश मंत्र थे वह अग्नि, मित्र देवता, इंद्र देवता और वरुण आदि देवता को समर्पित थे। इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि सैंधवकालीन मोहरें हमें कहाँ मिलती, क्या जानकारी देती हैं? सैंधवकालीन मोहरें हमें जो बताती हैं, विभिन्न धातुओं से बनी मोहरे पर बने भैंस, सांड, बाघ और गैंडे के चित्र इस काल के द्योतक हैं और ये बताते हैं कि सिंधुवासी कुशल कारीगर थे। इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि खगोल शास्त्री किसे कहते हैं? जो वैज्ञानिक ब्रह्मांड के विषय में जानकारी रखते हैं वे खगोल शास्त्री कहलाते हैं। ये ध्यान रखिएगा, जो वैज्ञानिक हो ब्रह्मांड के विषय में जानकारी रखते हैं वे खगोल शास्त्री कहलाते हैं। अगला प्रश्न है कि अंतरिक्ष में पहुंचने वाले भारतीय राकेश शर्मा ने कब और किस अंतरिक्ष यान से यात्रा की थी? यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अंतरिक्ष यान में पहुंचने वाले भारतीय राकेश शर्मा ने कब और किस अंतरिक्ष यान से यात्रा की थी? तो भारत तथा सोवियत संघ द्वारा संयुक्त अंतरिक्ष अभियान जो था उसमें राकेश शर्मा ने अंतरिक्ष यान सोयुज टी सेकेंड ने सन उन्नीस सौ चौरासी में यात्रा की थी। जिसको आप ध्यान रखिएगा कि अंतरिक्ष यान सोयुज टी सेकेंड से सन उन्नीस सौ चौरासी में यात्रा की थी। अगला प्रश्न है कि पंचायत व्यवस्था के कार्य करने के तीन स्तर, इसको तो मैंने बता दिया, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायत। भूमध्य रेखा किसे कहते हैं, इसको भी बता दिया। चलिए अब अगला प्रश्न जो इंपॉर्टेंट है, ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? जीटी रोड जो है वह शेरशाह सूरी ने बनवाई थी। इसको आप ध्यान रखिएगा, जीटी रोड शेरशाह सूरी ने बनाई थी। तथा इनका मकबरा कहाँ है, इसको आप बताइए, इनका मकबरा कहाँ है? इनका मकबरा सासाराम में है, इसको भी ध्यान रखिएगा, सासाराम बिहार में शेरशाह सूरी का मकबरा है। चलिए अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सबसे छोटा महाद्वीप का नाम बताइए। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? वह ऑस्ट्रेलिया क्षेत्रफल के आधार पर है तथा जनसंख्या के आधार पर अंटार्कटिक है। इसको ध्यान रखिएगा, सबसे छोटा महाद्वीप क्षेत्रफल के आधार पर ऑस्ट्रेलिया तथा अंटार्कटिक जो है वह जनसंख्या के आधार पर है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के किस भाग पर सूर्यताप अधिकतम होता है? तो साइबेरिया में स्थित जो बरखायांश नामक स्थान है वहाँ सूर्यताप सर्वाधिक प्राप्त होता है सूर्यताप।
अगला प्रश्न है, नासा का पूरा नाम, नासा का पूरा नाम बताइए। National aeronautics and space administration जो है वह नासा का पूरा नाम है। स्वशासन से आप क्या समझते हैं? तो होम रूल का क्या अर्थ है? राज्य के किसी प्रशासनिक प्रभाग द्वारा कुछ शक्तियों का उपयोग जो केंद्रीय शासन द्वारा उसे प्रदान की जाए उसे स्वशासन या होम रूल कहते हैं। तथा home rule, home rule league जो थी उसे किसने स्थापना की थी? तो बाल गंगाधर तिलक ने की थी। इसको अभी ध्यान रखिएगा, बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना की थी। तथा इनका नारा क्या था? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूँगा। और इनके जो दो पत्र थे वो कौन से थे? मराठा और केसरी, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख देवी देवता के नाम लिखिए। तो मातृदेवी, पशुपति शिव, प्राकृतिक सूर्य, सूर्य, अग्नि, अजल तथा सोम, सोम जो इनका पेय पदार्थ था, वे प्रमुख देवी देवता थे हड़प्पा सभ्यता के। सिंधु सभ्यता और वैदिक सभ्यता में अंतर, यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यह सभ्यता विश्व की प्राचीन सब-, प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। सिंधु सभ्यता के निर्माता किस जात के थे इसमें अभी विवाद है, लेकिन अधिकतर विद्वान द्रविड़, सुमेर, वैदिक आर्य मानते थे और वैदिक सभ्यता के निर्माता आर्य थे, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि छठी शताब्दी में कुल कितने महाजनपद थे? सोलह महाजनपद थे, इसको आप ध्यान रखिएगा। तथा सबसे मा-, महत्वपूर्ण जनपद कौन सा था? मगध था, इसको भी ध्यान रखिएगा। मगध जो था वह सबसे महत्वपूर्ण जनपद था। पृथ्वी को हरित प्लेनेट क्यों कहते हैं? तो बताइए, पृथ्वी को ग्रीन प्लेनेट क्यों कहते हैं? हरित गृह तापरोधी दीवारों वाला ऐसा कमरा होता है जिसकी छत कांच या पारदर्शी प्लास्टिक से बनाई जाती है। तो हरित गृह जो होते हैं उनको ऐसे बनाया जाता है कि जिनकी छत हुआ कांच और पारदर्शी प्लास्टिक से बनाई जाती है, जिसमें किरणें आ तो जाती हैं लेकिन पार नहीं कर पाती हैं, इसलिए उसमें उष्मा बरा-, बराबर बनी रहती है, तो इसलिए इसको बताया गया है। अगला प्रश्न है कि संपूर्ण वैदिक साहित्य की रचना किस समय काल में हुई थी? तो बताइए, संपूर्ण वैदिक साहित्य की रचना कब हुई थी? पंद्रह सौ छः, पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से छः सौ ईस्वी पूर्व में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? इसको मैंने बताया था अभी ना बहुविकल्पी में। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तीन सौ छब्बीस ईस्वी पूर्व में। जैन धर्म के पंच अणुव्रत किसे कहते हैं? तो जैन धर्म ने पांच अणुव्रत बताया था, वह कौन से थे? पंच महाव्रत, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह तथा ब्रह्मचर्य जो है उसे तेईसवें तीर्थंकर किसने बताया था? चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी ने। जो अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी थे उन्होंने ब्रह्मचर्य को जोड़ा था। बाकी सब पहले जो थे उसको जो पहले तीर्थंकर थे उन्होंने चार बताए थे, अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह, लेकिन पांचवा जो था उसे महावीर स्वामी ने बताया था। बौद्ध धर्म का मूल आधार क्या है? अहिंसा, इसको आप ध्यान रखिएगा। नगर पंचायत कितने वर्षों की बनाई जाती है? इसको मैंने बताया, इसको भी बता चुका है। कृषि का, कृषि का आरंभ कब हुआ था? नौ पाषाण काल में, इसको आप ध्यान रखिएगा। कृषि का आरंभ कब हुआ था? नौ पाषाण काल में। चलिए अब इसमें और देखते हैं, हर्यक वंश की स्थापना किसने की थी? तो हर्यक वंश की स्थापना किसने की थी? बिंबिसार ने की थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। हर्यक वंश की स्थापना बिंबिसार ने की थी। पैगोडा क्या है? पैगोडा एक प्रकार का बौद्ध मंदिर है, तो इसको ध्यान रखिएगा। पैगोडा क्या है? पैगोडा एक प्रकार का बौद्ध मंदिर है, इसको आप ध्यान। तथा ब्लैक पैगोडा किसे कहते हैं ये भी बताइए। ब्लैक पैगोडा किसे कहते हैं जानते हैं? जो कोणार्क में सूर्य मंदिर है उसे ब्लैक पैगोडा कहते हैं।
अगला प्रश्न है कि भारत में जनसंख्या वृद्धि के कारण लिखिए। जनसंख्या वृद्धि के कारण क्या है? साक्षरता का अभाव है, परंपरागत विचारों का प्रभाव है। परंपरागत विचार मतलब पहले के लोगों का सोचना था कि हमारे जितने भी लोग होते हैं उतने उतने के दुगने हाथ हो जाएंगे और वे उतना कमाएंगे तो हमारे पास उतने ज़्यादा पैसा होगा। तो ये है परंपरागत विचार तथा साक्षरता का अभाव भी है, इसलिए इनका विचार भी इस प्रकार का है। राष्ट्रगान के रचयिता कौन थे? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो थे, उन्होंने राष्ट्रगान की रचना की थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। वायुमंडल पृथ्वी से क्यों जुड़ा है बताइए। पृथ्वी पर जो गुरुत्वाकर्षण बल है इस वजह से वायुमंडल पृथ्वी से जुड़ा गया है, इसको आप ध्यान रखिएगा। पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वायुमंडल पृथ्वी से जुड़ा है। हाइडेस्पीज या झेलम या वितस्ता का युद्ध कहाँ हुआ था, मतलब क्यों हुआ था? तो सिकंदर का पंजाब जो था वह पोरस था तथा इसके साथ युद्ध करने वाले जो हुआ था सिकंदर और पोरस का युद्ध, वह हाइडेस्पीज या झेलम का युद्ध कहलाता है। सॉरी, सिकंदर और पंजाब के शासक पोरस का जो युद्ध हुआ था वह हाइडेस्पीज या वितस्ता या झेलम का युद्ध कहलाता है। अगला प्रश्न चलिए देखते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में मुद्रा की पूर्ति का विनियमन कौन करता है? मतलब मुद्रा कितनी हमें छापनी है, कितनी मुद्रा देनी है बाजार में, उसका नियमन कौन करता है? वह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है, जिसको आप ध्यान रखिएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को क्या कहते हैं? बैंकों का बैंक, बैंकों का बैंक कहते हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। ये बैंकों को भी बैंक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। मुद्रा की पूर्ति का नियमन कौन करता है? Reserve bank of India. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र किसे कहते हैं? तो पारिस्थितिकी तंत्र क्या है? एक प्राकृतिक इकाई है जिसमें समस्त जीवधारी, पौधे, जानवर तथा अणुजीव शामिल होते हैं, जो अजैव पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं। इसको ध्यान रखिएगा। सूर्य से प्राप्त उष्मा को क्या कहते हैं? तो सूर्य से प्राप्त उष्मा को सौर ऊर्जा कहते हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। सूर्य से प्राप्त उष्मा को सौर ऊर्जा कहते हैं। वर्षण किसे कहते हैं? वर्षा के विभिन्न रूपों को वर्षण कहते हैं, जैसे हिम वर्षा, जल वर्षा, ओस वर्षा या कोहरा आदि। तो वर्षा के विभिन्न रूपों को वर्षण कहते हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। भारत में शक्ति के तीन साधन बताइए। तो शक्ति मतलब पावर के कितने साधन हैं? प्राकृतिक गैस द्वारा शक्ति प्राप्त की जा सकती है, कोयला द्वारा और खनिज द्वारा, इसको आप ध्यान रखिए। खनिज में मतलब पेट्रोल, डीजल आदि। जलमंडल क्या है? जलमंडल से तात्पर्य जल की उस परत से है जो पृथ्वी की सतह पर झीलों, नदियों तथा महासागर तथा अन्य जलाशयों के रूप में मिलती है। तो जलमंडल से तात्पर्य जल की उस परत से है जो पृथ्वी की सतह पर झीलों, नदियों तथा महासागरों द्वारा मिलती है तथा पृथ्वी की सतह पर लगभग सात प्रतिशत भाग जल है, इसको ध्यान रखिए। पद्मावत की रचना किसने की थी? इसको आप बताइए, पद्मावत की रचना किसने थी? मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। पद्मावत की रचना किसने की थी? मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी। अगला प्रश्न है कि सोलह महाजनपद में कौन से चार प्रमुख महाजनपद थे? तो काशी, मगध, गांधार और कौशल जो थे वह सोलह महाजनपदों में से चार प्रमुख महाजनपद थे। अगला प्रश्न है कि सूर्य के वरुण की दूरी कितने करोड़ किलोमीटर है? सूर्य से वरुण की दूरी कितनी है? लगभग साढ़े चार सौ करोड़ किलोमीटर, इसको आप ध्यान रखिएगा। महर्षि वेद व्यास ने किस महाकाव्य की रचना की थी? तो महाभारत की रचना किसने की थी? महर्षि वेद व्यास ने, इसको आप ध्यान रखिएगा।
कुशीनगर कहाँ है? कुशीनगर उत्तर प्रदेश में स्थित है तथा कुशीनगर को भगवान राम के पुत्र कुश द्वारा बसाया गया था। इसको आप ध्यान रखिएगा, कुशीनगर को भगवान राम के पुत्र कुश द्वारा बसाया गया था तथा यहाँ भगवान बुद्ध का तीर्थस्थल भी है। इसको आप ध्यान रखिएगा, भगवान बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी वह कुशीनगर में हुई थी, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है नवासी, यातायात से संबंधित निम्नलिखित संकेत बनाइए। विद्यालय को कैसे दिखाया जाता है तथा वाहन न खड़े करे कैसे बताया जाता है, तो इसको चलिए देखते हैं। तो विद्यालय कैसे बताया जाता है, मतलब स्कूल ड्रेस में जो बच्चा छपा रहता है उसे विद्यालय द्वारा दर्शाया गया था। तो वाहन न खड़ा करने का मतलब क्या है, नो पार्किंग लिख के या तो क्रॉस का चिन्ह बना जाता है या सिर्फ नो पार्किंग लिखा रहता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पर्यावरण प्रदूषण के दो कारण बताइए। तो पर्यावरण प्रदूषण के दो कारण कोई भी बता दीजिए, नगरीकरण और औद्योगिकरण में अत्यधिक वृद्धि तथा तीव्र गति से बढ़ती हुई जनसंख्या तथा वन विनाश, इसको भी ध्यान रख लीजिए। मापक के अनुसार मानचित्र कितने प्रकार के होते हैं? मानचित्र दो प्रकार के होते हैं मापक के अनुसार, दीर्घ और लघु, इसको आप ध्यान रखिएगा। ग्लोब पृथ्वी का प्रतिरूप है, इसको भी ध्यान रखिएगा। नगर निगम की आय का स्रोत संपत्ति कर या मकान, पानी तथा सफाई शुल्क, वाहन टैक्स, विभिन्न प्रकार के टैक्स जो है वह नगर निगम के शुल्क के स्रोत हैं आय के। जिले में परिवार कल्याण का कार्य कौन करवाता है? तो मुख्य चिकित्सा अधिकारी जो होता है वह जिले में परिवार कल्याण का कार्य करवाता है। फरवरी इसको मैंने आपको करवाया है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट जो है। अगला प्रश्न है कि पाषाण काल को कितने भागों में बांटा गया है? तो पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है, नौ पाषाण काल, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल, इसको आप ध्यान रखिएगा। गीजा का पिरामिड किसने और कब बनवाया था? गीजा का पिरामिड पच्चीस सौ साठ ईस्वी पूर्व में खुफू वंश के चौथे शासक द्वारा बनवाया गया था, इसको ध्यान रखिएगा। अफ्रीका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी माउंट किलिमंजारो जो है वह अफ्रीका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष स्टेशन कहाँ स्थित है? तिरुवनंतपुरम केरल में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष स्टेशन है, इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के कौन से दो द्वीप हैं? अंडमान और निकोबार तथा लक्षद्वीप जो है वह भारत के दो द्वीप समूह है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अंडमान और निकोबार तथा लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? कावरत्ती है तथा अंडमान निकोबार की राजधानी क्या है? पोर्ट ब्लेयर है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नंदवंश का अंतिम शासक तो घनानंद जो था वह नंदवंश का अंतिम शासक था जिसे चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था। अगला प्रश्न है, दो अक्षांशों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो दो ध्रुवों से समान दूरी पर खींची गई काल्पनिक रेखा को विषुवत वृत्त कहते हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। पाषाण युग को कितने भागों में बांटा गया, इसको मैंने आपको बता ही दिया। चलिए अब अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न देखते हैं। चलिए अब इस सेशन में मैंने आपको कितने बहुविकल्पी के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट करवा दी, जिसमें से लगभग 99% प्रश्न फंस जाएंगे तथा अति लघु उत्तरीय के भी प्रश्न मैंने करवा दिए हैं, जिसमें से लगभग सभी प्रश्न ही फंस जाएंगे। अब आपके बचे क्या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को अभी आपको करवाने का क्या मतलब है, मैं आपको रटवाऊंगा, उससे कोई मतलब निकलेगा नहीं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप अपने सीरीज से पढ़ लीजिए, जिससे कि आप बनाकर भी लिख सकते हैं उसको। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप बनाकर लिख सकेंगे। तो तीस नंबर का मैंने करवा दिया, तीस में अगर पच्चीस नंबर आपको मिल जाएगा तथा दीर्घ उत्तरीय का प्रश्न जो होगा उसमें से आप पंद्रह बीस नंबर पा जाएंगे तो आप टॉपर की श्रेणी में आ जाएंगे। तो इसलिए आप दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप पढ़ लीजिएगा। और मैंने अति लघु और बहुविकल्पी प्रश्न करवा दिए है, जिसमें से नब्बे से पंचानवे परसेंट प्रश्न फंसेंगे इसी में से। इसको, इसको आप देख लीजिएगा, बाद में मिला भी लीजिएगा। चलिए चलिए आज का सेशन यहीं तक। एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि अगर आप टीचिंग लाइन से किसी भी संबंधित जुड़े रहना चाहते हैं, जैसे बीएड की परीक्षा, आप बीएड प्रवेश परीक्षा, डीएलएड की सेमेस्टर परीक्षा या बीएड के जो परीक्षाएं होती हैं वे, तथा सीटेट, यूपी टेट तथा बिहार शिक्षक बहाली, केवीएस आदि की, तो अगर आप इन सभी की तैयारी करनी है तो हमारे चैनल से जुड़े। और आपको एक और इम्पॉर्टेंट बात की है, जो, जो डीएलएड की मैथ की क्लास है फर्स्ट थर्ड सेमेस्टर की, वह 12 बजे अपलोड होने वाली है। तो इसको भी अगर आप थर्ड सेमेस्टर वाले मैथ के जो जो शिक्षार्थी हैं वो भी ल-, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, ताकि जो 12 बजे क्लास आए मैथ की थर्ड सेमेस्टर की उसको आप देख सकें। तो चलिए आज का सेशन यहीं तक, हम नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। तब तक हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।